नेक्स्ट कोश्यन है विरुपाक्ष मंदिर कहां इस्तित है केरल करनाटक असम आंध्य प्रदेश विरुपाक्षा टेंपल लोकेटेड केरला करनाटक असम आंध्य प्रदेश पताई कहां पे इस्तित है तो आप लोग आंसर दे रहे हैं करनाटक है ना विरुपाक्ष मंदिर कहां पर इस्तित है करनाटक में इस्तित है बिल्कुल ठीक है राइट आंसर हो जाएगा बी करनाटक जिन भी लोगों ने आंसर बी दिया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है याद करने की ट्रिक पहले देख लेंगे वीरु नाटक कर वीरु किसे हो गया विरुपाक्ष मंदिर नाटक कर से हो गया कर नाटक क्या हो गया कर नाटक विरुपाक्ष मंदिर भगवान सिव का मंदिर है और ये एक धार्मिक परेटानस्थल है और सात्वी सताबदी में बनाए गया था और कहां पे इस्तित है करनाटक हमपी में इस्तित है ठीक है हमपी में इस्तित है और हमपी के विभिन अन्य मंदिरों में सबसे प्रशिद मंदिरों में से एक है हमपी के सभी विरासत अस्तिलों को युनेसको द्वारा मानिता दी तो शिव इस्थानिय देवी पंपा के सहचारी है और इसी लिए इस मंदिर को पंपा पती मंदिर भी कहा जाता है यानि विरुपाक्ष मंदिर को पंपा पती मंदिर भी कहा जाता है विरुपाक्ष विरुप प्लस अक्ष से बना है किस से मिलके बना है विरुप प्लस अक्ष विपरीत अक्षवाले इसका मतलब क्या हुआ विपरीत अक्षवाले को समर॥ित है यह प्राचीन मंदिर भगवानशिव के रूपों में से एक है जिसे प्रशन विरुपक्ष मंदिर के नाम से भी जाना जाता है और ये जो मंदिर है वो द्रविड स्थापत्य सैली में बना हुआ है किसमें बना है? द्रविड स्थापत्य सैली में बना हुआ है कहां पे इस्तित है? कर नाटक में इस्तित है भगवान शिव का मंदिर है तो right answer हो जाएगा कर नाटक चले, next question आप देखेंगे रोबर्स कप निमनलिखित में से किस खेल से संबन देथ है? लॉल टेनिस, फुटबॉल, स्नूकर, तैरा की बताएगे, रोबर्स कप is related to which of the following sports लॉल टेनिस, फुटबॉल, स्नूकर, स्विमिंग आप लोग answer दे रहे होंगे, football है ना, बिल्कुल ठीक है आप लोगो का answer, right answer हो जाएगा, क्या हो जाएगा, football football वाले बिल्कुल ठीक है, right answer, football हो जाएगा रोबर्स कप जो है, वो football खेल से संबन देता है football में total कितने, 22 player होते हैं, जिसमें से 11-11 की दो टीमें होती हैं, है ना, और यह जो terms देख रहे हैं, आपको मैंने इसका एक quiz भी करायता है, ना, all ball, back of the net, ball to hand, bicycle kick, boot it, box to box, यह सारे terms किसे football से related हैं, किसे related है, football से related है, तो बिल्कुल आपको यह पता होना चाहिए, ठीक है, तो आप यह देख लेंगे, और यह जो trick है, रॉब धक्का मुक्की वाला football, रॉवर्स कब किस से संबंदित है, football से संबंदित है, ओके, तो इस trick से आप देख भी सकते हैं, चले, next question देखेंगे, निमनलिकित में से किस वर्स में cabinet mission भारत में आया था, 1946, 1942, 1947, 1919, in which of the following year did the cabinet mission come to India, कब आया था, ओके, आप लोग answer दे रहे होंगे, सबको पता होगा है ना, cabinet mission भारत आया था, 1946 में, कब आया था, 1946 में, बिल्कुल ठीक है, एवाले बिल्कुल ठीक है, तो राइड answer हो जाएगा, 1946, 1946 में, ब्रिटेन के प्रधान मंत्री, एटिली ने, भारत में एक तीन सदसी, उच अस्तरिय सिस्ट मंडल भेजने की गोशना की थी, आपको मैंने बहुत तो बार बताए है ना, और इस सिस्ट मंडल में, ब्रिटेस क्याबिनेट के तीन सदसे भी भेजे गये थे, कौन-कौन, पैथिक लॉरेंस, भारत सचिव, सरिस्टेफ और क्रिप्स, व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष, और एवी अलेक्जेंडर, अब इसे याद कैसे करेंगे, पहले तो cabinet mission कब आया था, 1946 में आय था, इसे याद करने के लिए ट्रिक है, Cabinet Mission 4-6, 4-6, 4-6, 4-6 ऐसे याद कर सकते हैं वैसे तो यही याद करना असान है 1946 बट फिर भी Cabinet Mission 4-6 अगर Sun याद करने में, यह याद करने में आपको confusion होता है तो 4-6, ऐसे आप याद कर सकते हैं और यह याद करने के लिए ट्रिक है जो तीन नाम है अलेक्जेंडर, लॉर्ड पैथिक लॉरेंस और इस्टेफर्ड क्रिप्स क्या है ट्रिक अलेक्जेंडर के पत पर काटे अलेक्जेंडर से आपका एवे अलेक्जेंडर हो गया पत से हो गया लार्ड पैथिक लॉरेंस और काटे से हो गया सरिस्टेफर्ड क्रिप्स तो ये तीन आप इससे याद कर सकते हैं 1946 में आया था Cabinet Mission Next question is सरिस्का टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है मध्य प्रदेश, महाराष्ट, राजस्थान, उत्तराखन In which state is the सरिस्का टाइगर रिजर्व located चले आंसर दीजे बिल्कुल ठीक है, आप सब आंसर दे रहे होंगे C. राजस्थान बिल्कुल ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा सरिस्का टाइगर रिजर्व कहां पे है राजस्थान में स्थित है और सरिस्का टाइगर रिजर्व जो है और 1978 में इसे भारत की प्रोजेक्ट टाइगर योजना का एक हिस्सा बनाने के लिए एक बाग आरक्षित का दर्जा दिया गया था किसे? सरिस्का टाइगर डिजल को और इस रास्टिय उद्यान में कई जंगली प्रजातियां पाई जाती हैं जिनमें चार सिंग वाले हिरर, जंगली सूर, लंगबूर, कैरकल, सामबर और चीट डलाते हैं कई इसमें क्या पाई जाते हैं? जंगली प्रजातियां पाई जाती हैं 1955 में वनिजी रिजर्व गोशित किया गया था किसे? सरिस्का टाइगर डिजर्व को किसे दिया गया है? किसे दिया गया है? बताईए तो आपको मैंने बहुत तो बार बताया और आपको इसका ट्रिक्स भी बताऊंगी है ना बिल्कुल ठीक है तो राइट आंसर हो जाएगा डी आल आप दी अबव तियुकुरो मनाबे क्लॉज हैसलमेन और जियोग पैरिसी जो है इन्हें भौतिकी में 2021 का नॉबल पुरसकार दिया गया है भौतिकी में नॉबल पुरसकार जो है वो रॉयल स्व प्रिथवी की जलवायू की भौतिक मॉडल पुरसकार एक स्वड़ पदक और दस मिलियन स्विड़िस क्रोना के साथ आता है मनाबे और हैसलमेन को पृतिवी की जलवायू की भौतिक मॉडलिंग ग्लोबल वार्मिंग के पुर्वानुमान की परिवर्तन सीलता और प्रमाडिक्ता की मापन छेत्र में उनके कारियों के लिए चुना गया है और जौर्जिया पारिसी को परमाड़ों से ग्रहों के मान दंडों तथा भौतिक प्रडाली में विकार और उतार चरहाओं के जो परस पर जो क्रिया है इसकी खोज के लिए पुरसकार के लिए चुना गया है चीक है अब ट्रिक देखेंगे ट्रिक बहुत अच्छा है सुक्रमनाओ फिजिक्स की क्लास में जीयो हसा नहीं क्या है ट् फिजिक्स से आपको पता हो गया कि फिजिक्स की बात हो रही है ना फिजिक्स में नॉबल प्राइज इन तीन लोगों को मिला है किसे किसे शुक्रमनाओ फिजिक्स की क्लास में जीयो हसा नहीं ऑके यह ट्रिक से आप याद कर सकते तो बिल्कुल अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, क्लास अच्छी लगी है और ट्रिक्स अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और चैनल को आप देख सकते हैं आपको बेल आइकन का ओप्शन दिख रहोगा आप बेल आइकन को भी प्रेस कर देंगे जब भी कोई क्लास आती है तो आपको नोटिफिकेशन आएगा तो वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे और मैक्सिमम शेयर करेंगे थैंक यू सो मजज, थैंक यू एवर्यवन